Home minister Amit Shah ने संसद को बताया कि आर्टिकल 370 को खत्म कर दिया गया है और इस आदेश पर प्रेसिडेंट ने साइन भी कर दिए हैं। आर्टिकल 370 के खत्म होने के साथ article 35a भी खत्म हो गया है, जिससे राज्य के स्थायी निवासी यानी परमानेंट रेजिडेंट की पहचान होती थी। सरकार ने आर्टिकल 370 के खात्मे के साथ साथ प्रदेश के पुनर्गठन का भी प्रस्ताव किया है। जो बिल प्रस्तावित किया गया है वो ये कि जम्मू कश्मीर अब राज्य नहीं रहेगा। जम्मू कश्मीर की जगह अब दो केंद्र शासित प्रदेश होंगे। एक का नाम होगा जम्मू कश्मीर, दूसरे का नाम होगा लद्दाख। दोनों केंद्र शासित प्रदेशों का शासन लेफ्टिनेंट गवर्नर के हाथ में होगा। जम्मू कश्मीर में लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, जबकि लद्दाख में कोई लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं होगी। बिल दोनों सदनों में पास होने के बाद ही ऐसा हो पाएगा। आर्टिकल 370 का केवल एक खंड बाकी रखा गया है, यानी एक सेक्शन बाकी रखा गया है, जिसके तहत राष्ट्रपति किसी बदलाव का आदेश जारी कर सकते हैं। होम मिनिस्टर ने बताया कि केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा देने का प्रस्ताव वहां की सुरक्षा की स्थिति और सीमा पार से आतंकवाद की स्थिति को देखते हुए लिया गया है। भारतीय संविधान का आर्टिकल 370 जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा देता था। अगर इसके इतिहास में जाएं तो साल उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत पाकिस्तान के बंटवारे के वक्त जम्मू कश्मीर के राजा हरि सिंह स्वतंत्र रहना चाहते थे, लेकिन बाद में उन्होंने कुछ शर्तों के साथ भारत में विलय के लिए सहमति जता दी। इसके बाद भारतीय संविधान में आर्टिकल 370 का प्रावधान किया गया, जिसके तहत जम्मू कश्मीर को विशेष अधिकार दिए गए, लेकिन राज्य के लिए अलग संविधान की भी मांग की गई। आर्टिकल 370 के प्रावधानों के मुताबिक डिफेंस मैटर्स, फॉरेन पॉलिसी और कम्युनिकेशन मामलों को छोड़कर किसी अन्य मामले से जुड़ा कानून बनाने और लागू करवाने के लिए केंद्र को राज्य सरकार की अनुमति चाहिए होती थी। अब क्या बदल जाएगा कश्मीर में? पहले जिन लोगों को जम्मू कश्मीर के परमानेंट रेजिडेंट का स्टेटस हासिल था, वही वहां पर प्रॉपर्टी खरीद सकते थे, लेकिन अब कोई भी खरीद सकेगा। पहले परमानेंट रेजिडेंट को ही राज्य में नौकरी मिल सकती थी, अब किसी को भी मिल सकती है। पहले कानून व्यवस्था मुख्यमंत्री के हाथ थी, अब लेफ्टिनेंट गवर्नर के जरिए भारत के गृह मंत्री के अंतर्गत होगी। पहले जो केंद्र के बनाए कानून जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होते थे, अब वे होंगे। राज्य के झंडे का क्या होगा, अब इसका फैसला तो केंद्र सरकार करेगी या संसद। विधानसभा का कार्यकाल अब छह नहीं पांच साल का होगा। संसद या केंद्र सरकार अब फैसला करेगी कि आईपीसी यानी भारतीय दंड संहिता यहाँ लागू होगी या रणबीर पिनल कोड। अभी देखना होगा कि यहाँ जो पंचायती कानून लागू थे वे अब रहेंगे या उन्हें भी बदला जाएगा। पाकिस्तान ने अपनी प्रेस रिलीज में भारत सरकार के इस कदम की आलोचना की है। पाकिस्तान का कहना है कि भारत प्रशासित जम्मू कश्मीर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विवादित इलाका माना गया है और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन के मुताबिक भारत इस विवादित जगह पर एक तरफा फैसला नहीं ले सकता। पाकिस्तान के राष्ट्रपति ने 6 अगस्त को इस मसले पर संसद का जॉइंट सेशन भी बुलाया है। भारत में भी कई राजनीतिक दल इस कदम की आलोचना कर रहे हैं। जम्मू कश्मीर के कुछ इलाकों में इस फैसले से पहले कर्फ्यू लगा दिया गया या धारा 144 लागू कर दी गई थी।